Welcome back to my vlog channel guys. तो आज मैं आपको जर्नी जो दिखाने जा रहा हूँ वो आगरा से रैपरा जाट की है, रैपरा जाट से दिल्ली, दिल्ली से मेरठ की है। ओके, तो मैं आपको इस वीडियो के मीडियम से दिखाने वाला हूँ जहाँ पे भी मैं जाऊँगा। और फाइनली मैं आपको बता देता हूँ, इस रोड पे जो मैं जा रहा हूँ ये रैपरा जाट के लिए मैं निकल रहा हूँ, रौनकता वाला हाईवे है आगरा में। और यहाँ से मुझे अपनी पहले टीसी कलेक्ट करनी है, क्योंकि टीसी को ही लगा के मुझे अपना माइग्रेशन मिलेगा जो कि मेरठ से मिलेगा। ओके, और मुझे क्यों ज़रूरी है माइग्रेशन ये मैं बता देता हूँ, क्योंकि मुझे ना एग्जामिनेशन फॉर्म भरने हैं एम एस डब्ल्यू के, क्योंकि मैं आगरा यूनिवर्सिटी से एम एस डब्ल्यू कर रहा हूँ, ये आपको पता है, मतलब कुछ लोगों को पता है। ओके, तो ये आपको दिख रहा है ये आनंद इंजीनियरिंग कॉलेज है। और मैं बता देता हूँ मुझे पहले टीसी लेनी होगी रैपरा जाट।
गाइस मैं तो पहुँच चुका हूँ रेपरा जाट और अब मैं जाके वहाँ पे टीसी लेने वाला हूँ और टीसी लेके फिर मैं शायद मथुरा निकलूँगा और बताता हूँ आपको जो भी होता है। ओके गाइस
नहीं।
गाइस ये जो गेट है हम इससे ही बाहर जाते थे मार्केट वगैरह तो यहीं से निकलते थे। और ये जो है स्कूल की बैक साइड है, ये आप देख सकते हो, है ना। और ये सारी कॉलोनी वगैरह कट गई है। तो हम लोग अभी जा रहे हैं खाना देने।
खाना देने।
तो शुभम भाई और कहाँ है उसका उसका घर?
हम्म। यहाँ पर थोड़ी है।
कहाँ पे है?
दिखाऊँगा आपको जब आप चलोगे। तो उन्हें पता ही नहीं भी मैं माँ और काट लें दो। वहाँ से कैसे देख रहा है?
तो भाई ये है शुभम का पुराना घर। ये अम्मा बैठी हैं ये बाबा। और हिमांशु क्या हाल है?
मामा जी हैं।
बढ़िया।
मामा जी। मामा जी हैं।
और छोटे?
नमस्ते कर दे।
जाओ कर दे।
बाहर हम
राम।
नमस्ते तो कर दे।
कर दे बेटा मामा
न्यो कर दे मामा ही नमस्ते।
कर दे हाथ जोड़े करते नहीं पावन ना चाहिए दे
हाथ जोड़ के कर दे। हाथ जोड़ के कर दे। शर्म आ रहा हाथ
हम्म।
शर्म आ
जोड़ के कर दे।
बीमा है बना बनाया तो कलुआ।
तेरे पास कोई और रास्ता है?
अच्छा हम वहाँ जाके दिखा दियो को कहीं हंस रही है दांत निकाल रही है।
हाँ। ये रहा हिमांशु। हिमांशु देख।
हाँ।
मानसू देख।
हाँ जी देख हाँ जी देख देख सावधान ठाड़ो हो देख।
Oh my God! Wow!
तो गाइज़ ये स्कूल जो आपको दिख रहा है ना, वो श्री मौनी बाबा आदर्श इंटर कॉलेज है। यहीं से मैंने अपनी टीसी ली थी और इसी कॉलेज से मैंने अपने जो इंटर के पेपर दिए थे, ट्वेल्थ क्लास के वो दिए थे यूपी बोर्ड से। और यहाँ पे मुझे अपनी टीसी दी गई जो कि सर ने दी थी, ये देखो दिखा रहे हैं ना। और फिर यहाँ से मैं निकल गया मथुरा रेलवे स्टेशन के लिए, क्योंकि मुझे जल्दी निकलना था। फिर मैं टेंपो में बैठ के और यहाँ से अंकल जी ने मुझे फरे पे छोड़ा। फिर फरे से मुझे महरौली महरौली से एक टेंपो मिलते हैं वहाँ रेलवे स्टेशन के लिए, तो मैं वहाँ गया। और फिर वहाँ से ये देखो उसने मुझे रेलवे स्टेशन पे छोड़ा था इसी ने। और फिर उसके बाद मैंने ट्रेन पकड़ी अपनी जो कि साढ़े सात की थी। और फिर ट्रेन पकड़ने के बाद मैं अभी दिखाता हूँ आपको, ये देखो स्टेशन ये रहा। और इसके बाद मैं अंदर गया इसमें, यहाँ पे ऐसा कुछ नज़र था जो कि मैंने पहले नहीं देखा था, बट रियली अब ना काफ़ी अच्छा और बड़ा बन गया है ये मथुरा रेलवे स्टेशन, और काफ़ी अच्छा भी लग रहा था देखने में भी। तो ये देखो इतनी भीड़ थी रेलवे स्टेशन पे। और फिर यहाँ पे मैं अंदर बैठ गया और मुझे लकीली सीट भी मिल गई यहाँ पे लेटने के लिए और मैं खाना खाने लग गया क्योंकि भाई सुबह से भूखा था। दीदी ने खाना भी पैक कर दिया था तो मैंने खाना खाया और उसके बाद मैं दिल्ली पहुँच गया दस, सवा दस बजे के करीब। और फिर यहाँ से मैं नीचे जाके मेट्रो के लिए जगह ढूँढने, मेट्रो देखने लगा कि कहाँ किधर साइड से है। फाइनली मुझे मेट्रो भी मिल गई। तो फिर ये ना सब कुछ मैंने पता है क्यों रिकॉर्ड किया है मेट्रो वेट्रो सब चीज़, इसलिए क्योंकि मेरी मम्मी भी व्लॉग देखती है। तो मम्मी भी थोड़ा देखेंगी कि यार क्या किया इसने, कैसे किया वहाँ पे, इसीलिए मैंने ये सब रिकॉर्ड किया था। और ये देखो यहाँ से मैं मेट्रो के अंदर गया और फिर क्योंकि यहाँ पे फ़ोटोग्राफी अलाउ नहीं थी तो यहाँ मैंने कैमरा बंद कर दिया था। आगे जाके सर ने मना कर दिया था। यहाँ पे एक सर आए थे, बोल रहे थे सर आप शूट नहीं कर सकते यहाँ पे। ओके गाइज़, तो इसीलिए मैंने आपको यहाँ से कॉइन डाल के और मतलब कॉइन निकालना नहीं सिखाया, मतलब मैंने निकाला था ना। तो वो यहाँ से भाई मेट्रो आई और मेट्रो में बैठ गया और फिर आफ्टर सम टाइम मैं वहाँ से उतरा क्योंकि आकाश भाई आने वाला था, मेरा कज़िन जो रहता दिल्ली, वो लैंग्वेज सीख रहा है, तो उसके पास ही मैं वहाँ पे रुकता, रुकना था मुझे। और फिर अगली सुबह मुझे मेरठ के लिए निकलना था और सुभारती यूनिवर्सिटी जाना था, जहाँ से मुझे मेरा माइग्रेशन मिलेगा। और फिर उसी रात को मुझे आगरा निकलना है क्योंकि मेरी नानी एक्सपायर हो गई थी, वहाँ पे भी थोड़ा काम दिखवाना है। सो गाइस ये देखो ऐसा कुछ नज़ारा है साउथ एक्सटेंशन का। तो भाई आ गया था मुझे लेने और फिर हम दोनों भाई अपनी स्कूटी से मुझे रूम पे ले गया भाई। और फिर वहाँ पे हमने दोनों ने आलू टमाटर की सब्ज़ी बनाई, जो कि हमने काफ़ी पहले जब हम रहते थे तब बनाया करते थे, जो कि बहुत टेस्टी बनी रियली यार। अभी देखो अभी जो सीन आने वाला है जब हम दोनों ना सब्ज़ी बना रहे होंगे, मैं, आकाश और आर्यन भैया तीनों ने फिर रोटी वोटी भी बनाई। अभी देखते हैं ये गेट इस कॉलोनी में अंदर गए और फिर थोड़ा सा आगे जाके हंड्रेड मीटर से अप्रॉक्स वहाँ पे हमने रूम के नीचे गाड़ी खड़ी करी और फिर ये दिखाता हूँ मैं आपको रूम। ये है गाइस ऐसा कुछ नज़ारा। तो ये सामने किचन है और ये टेबल है और ये मैं हूँ।
और गाइस ब्लू पेंट हो रहा था इस पे, ये किचन है। मुझे नहीं पता मैं कैसे बोल रहा हूँ, कुछ भी बोल रहा हूँ, जो भी मुझे दिख रहा है इस वीडियो में बस बोलता ही जा रहा हूँ। और ये बालकनी है और ये सामने वॉशरूम है, ये भी दिखाई देता हूँ भाई <laughs> क्योंकि थोड़ी टाइमिंग भी बढ़ी रही है और मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है दिखाने में। और भाई फिर ये जो साइड में ये बेडरूम है, और जो कि जैसा एक्सपेक्ट किया था वैसा बिल्कुल नहीं लग रहा था। और ये कुछ बुक्स वगैरह रखी हुई थी। और भाई ये देखो, अब हमारी तैयारी हो गई शुरू, जो कि हम दोनों सब्जी बनाने की तैयारी कर रहे थे। आर्यन भैया अपना काम कर रहे थे, बैठ के आपको दिख रहे होंगे। बहुत देर के बाद ये खाना हुआ तैयार, काफ़ी बोतलें ख़त्म करने के बाद पानी की और बहुत सारी बकचोदी करने के बाद फिर हमने फाइनली डिसाइड किया कि भाई चुप हो जा, अब मैं झेल नहीं पाऊँगा तुझे ज़्यादा। और फिर ये भी बैठ गया और मैं भी अपना पानी पीता ही रहा। इतना पानी मेरे पेट में इतनी जगह है भी कि इतना मैं पिए जा रहा हूँ पानी। और भाई भूख बहुत ज़ोर से लग रही थी क्योंकि मैं सुबह मतलब मैंने ट्रेन में तभी खाना खाया था ना। और ये भी देखो आकाश, वही मैं जो बिस्किट वगैरह वहाँ से रख के लेके आया था वही हम खाए जा रहे हैं, क्योंकि भाई भूख लग रही थी, बस ऐसा लग रहा था बस कुछ मिल जाए वही खाने के लिए। तो सब्जी देखो अभी पक रही है, हमने रख दी है बनाने के लिए। फिर हम थोड़ी और बातें करने लगे अपने गांव की कि कैसे क्या कौन क्या पढ़ रहा है, क्योंकि मेरा जो छोटा भाई है वो भी यहीं इसी के पास रहता है, क्योंकि वो वहीं था आगरा में ही, इसीलिए मैं भाई के पास आया। और थोड़ी देर बाद, थोड़ी नहीं बहुत देर बाद, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है। और भाई बातें कब ख़त्म होंगी तुम लोगों की। फिर आर्यन भैया आ गए। ये देखो अब चून जो आटा था वो छान रहे हैं ये लोग। आर्यन भैया अब भाई खाना बनाएंगे। मैंने तो कह दिया भाई मैं तो बैठूंगा, मुझे नहीं पता जिसको बनानी है रोटी, क्योंकि भाई मेरे पे ना रोटी बनाना आता ही नहीं है। मैं झूठ क्यों बोलूँ भाई, मेरे को सब्जी आती है, मैंने सब्जी बना दी, मेरा काम हो गया ख़त्म। अब तुम लगे रहो तुम दोनों। आकाश की आ गई थी भाई वीडियो कॉल, और ये लोग अपने ग्रुप में बातें कर रहे थे। और फिर भाई मैं आपको ना बेडरूम दिखाता हूँ। फिर इसके बाद हम सो गए, क्योंकि भाई बहुत तेज़ नींद आ रही थी, सारे दिन हो गया पूरा वहाँ से वहाँ, आपने देखी है जर्नी, भाई बहुत घूमना पड़ा। और इसके बाद फाइनली मुझे नींद आ रही थी तो मैं सो गया। अब भाई क्योंकि हमें अगली सुबह ना मेरठ निकलना था, तो आनंद विहार आईएसबीटी से मुझे बस मिलेगी मेरठ के लिए, तो पहले मुझे मेट्रो से निकलना है। तो गाइस गुड नाइट, अब हम अगली सुबह बात करेंगे।
और फिर मैं वेट करता रहा अगली सुबह होने का। <laughs> देख रहे हो मतलब सोते सोते भी मैं बातें कर रहा हूँ आप लोगों से। ये डेडिकेशन बोल सकते हो आप लोग, या स्ट्रगल भी। और इसके बाद भाई सुबह हो गई और इसके बाद हम मेट्रो में बैठ गए। और मेट्रो में बैठने के बाद वीडियोस मैंने यार काफ़ी लंबी बना दी हैं आई थिंक. फिर ये देखो रुक गई मेट्रो और फिर यहाँ Anand Vihar I S B T में मैं उतर जाता हूँ फाइनली। तो मैं पहुँच गया Anand Vihar I S B T, जहाँ से मुझे भाई मेरठ के लिए बस मिलेगी। और फिर थोड़ी देर इंतज़ार करने के और थोड़ी देर घूमने के बाद मुझे फाइनली बस मिली, जिसमें बहुत ज़्यादा भीड़ तो नहीं थी बट स्टार्टिंग हुई थी। ये पुल है आई Anand Vihar I S B T का, यहाँ से क्रॉस करके बस आपको मिलती हैं। और अभी मैं आपको दिखाऊंगा जिस बस में मैं बैठा था ना, वो देखो ये बस है जहाँ पे मैं बैठा हूँ। और ये बस मुझे मेरठ यूनिवर्सिटी छोड़ेगी, सो भारती यूनिवर्सिटी बिल्कुल उसके सामने, जो कि मैं बस कुछ ही सेकंड्स में आपको दिखाने वाला हूँ। तो गाइस स्टे ट्यून्ड और चैनल पे बने रहिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर देना और लाइक भी कर देना। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और मैं आपको अब एक अच्छा नज़ारा दिखाने वाला हूँ हमारी यूनिवर्सिटी सुभारती यूनिवर्सिटी, जो कि डिस्टेंस लर्निंग में काफ़ी ज़्यादा फेमस है। और अब मैं यूनिवर्सिटी भाई काफ़ी बड़ी है और मैं एक बार पहले भी जा चुका हूँ यहाँ पे। ये देखो, ये देखो काफ़ी एनवायरनमेंट भी काफ़ी अच्छा लगता है यहाँ पे, जहाँ लगता है कि हाँ भाई यूनिवर्सिटी में आए हैं, क्योंकि मैंने जो यहाँ पे फील्ड भी देखा था ना, वो रियली यार इतना बड़ा था। वो मैंने अपने अब तक इतने कॉलेज में पढ़ा हूँ ना, इस नॉट कॉलेजेस मतलब स्कूल में पढ़ा था और एक अपने आगरा के कॉलेज में पढ़ा था, तो वहाँ पे तो भाई इतना बड़ा फील्ड नहीं था बिल्कुल। मैं यहाँ पे गया तो ये देखो सुभारती ने ना अपना एक छो अपना खुद का एक वर्ल्ड बना रखा है वहाँ पे। देखो मेडिकल कॉलेजेस और इंजीनियरिंग कॉलेजेस, सारे जो स्टूडेंट हैं वो आपको यहीं मिल जाएंगे सारे। और फिर मैं भाई धीरे धीरे बढ़ता रहा आगे, क्योंकि ये यूनिवर्सिटी बहुत बड़ी थी और वीडियो भी मैंने काफ़ी बड़ी कर दी है। मैं बोलता रहूँगा पर ये वीडियो नहीं ख़त्म होगी, ठीक है। तो भाई मैं ऐसे ही पैदल चलता रहा ऐसे ही। और ये देखो ये सारे स्टूडेंट्स, और भाई ये बाइक वाला भाई आ गया और ये मैम जा रही हैं। भाई ये ना ज़्यादा ही बड़ी कर दी मैंने, अब मैं काट तो सकता नहीं हूँ। ये मेरे पैर भी चल रहे हैं। <laughs> भाई ऐसे ही बोलना पड़ेगा कुछ भी। ठीक है, बड़ी तो है ही वीडियो, लेकिन ठीक है, आप लोगों से बातें करने का मौका भी मिल रहा है और मेरे को ना सब कुछ बताने का भी पता है। मेरा मेरा फॉर्म जो एग्ज़ामिनेशन फॉर्म है ना, वो भरा ही नहीं जाएगा अगर मैंने माइग्रेशन नहीं दिया तो। माइग्रेशन जब दूँगा ना मैं वहाँ पे, तो तब वो मुझे एनरोलमेंट के लिए भी वहाँ से अप्लाई करना पड़ेगा, तब जाके मेरा रोल नंबर और एनरोलमेंट नंबर आएँगे उसी यूनिवर्सिटी से, आगरा यूनिवर्सिटी से। क्योंकि मैंने जो अपनी बीए थी वो मैंने सुभारती यूनिवर्सिटी से कंप्लीट करी थी, इसीलिए मुझे माइग्रेशन की ज़रूरत होगी अदर स्टेट के लिए। ओके, तो भाई आफ्टर अ लॉन्ग टाइम ये देखो आपको सामने दिख रहा है ना सुभारती मेडिकल कॉलेज, इसी से थोड़ा सा दूर बस मेरा जो डिपार्टमेंट था जहाँ पे मुझे माइग्रेशन मिलना था, मैं बस पहुँचने वाला था वहाँ पे। तो उसके कुछ देर बाद ये देखो ये सीन भी भाई मेरे को मतलब काफ़ी चलना पड़ा, आप देख सकते हो इतनी मेहनत करके मैं वहाँ पे गया और बहुत ज़्यादा मेहनत करी मतलब मैंने। ये देखो कितनी डेकोरेशंस हो रही हैं और भाई नेचर देख रहे हो आप कितने अच्छे तरीके से सजाया हुआ है सब कुछ, बहुत अच्छा लग रहा था, वेल मेंटेन्ड। और जो हाँ ये जो आप पेड़ देख रहे हो ना, एक एक पेड़ का नाम उस पर लिखा हुआ था और मतलब जो आसपास जितने भी पेड़ आपको दिख रहे हैं सब पेड़ के नाम उस पर लिखे हुए थे, जिससे किसी को अगर जानकारी लेनी हो तो वो साफ देख सकता है कि हाँ भाई ये पेड़ है। और ये देखो मंदिर है यहाँ पे, सनातन मंदिर, सुभारती सनातन मंदिर। और ये काफ़ी बड़ी बड़ी बिल्डिंग है और काफ़ी बोर्ड लगा रखे हैं, जिस भी डिपार्टमेंट में आपको जाना है कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी आपको, बिना किसी बंदे से पूछे हुए आप जा सकते हो, बिना किसी प्रॉब्लम के, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। तो भाई ये देख रहे हो आप, इतना मतलब मैं चल लिया, बहुत ज़्यादा चल दिया मैं। और फिर फाइनली ये जो गेट दिख रहा है ना, इस थोड़ा सा आगे जाके लेफ़्ट साइड में मेरे को टर्न होना है। जैसे कि देखो ये ये जो गेट है ये लेफ़्ट साइड में ही था और यहाँ से मैं टर्न हो गया। और कुछ दूर जाके अभी मेरे को ना एक डॉगी मिलने वाला है। ये मैं आपको भविष्यवाणी बता देता हूँ, वैसे मुझे पता है यार, मुझे नहीं पता ये कौन कौन इस ब्लॉग को देखने वाला है। भाई ये देखो कितना क्यूट सा है यार, और ये भाग गया, भाग गया ये मेरे को देख के, देख रहे हो। और पता नहीं यार, मैंने तो इसको रोटी और बिस्किट डालना भी चाहा, पर ये तो भाई दूर ही भाग गया। फिर मैंने कहा कोई ना यार, अपनी प्यास अपनी भूख बुझा लेंगे हम। <laughs> फिर वही थोड़ा सा आगे जाके जो मैं आपको बिल्डिंग दिखाऊंगा ना, अब इस गेट से आगे जाके देखो, ये देखो कितना अच्छा स्ट्रक्चर बनाया है किसी ने।
स्टूडेंट्स ने ये सरिया वरिया है, लोहे की ग्रिल्स होती हैं ना, उनसे बनाया हुआ। और ये जो दो बौद्ध धर्म टेंपल जो काफ़ी हैं, काफ़ी बने हुए हैं यहाँ पे। और ये देखो उसी डिपार्टमेंट में जहाँ से मुझे माइग्रेशन मिलना था। और फिर मैं थोड़ा सा आगे जाके यहाँ से लिफ्ट लेनी है मुझे, क्योंकि सेकंड फ्लोर पे, सॉरी फोर्थ फ्लोर पे मुझे माइग्रेशन मिलेगा मेरा, वहीं पे सारा जो।
After a long time not a long time after twenty seconds हाँ मुझे ना उन्होंने बोला कि इनको प्रिंट करा के लाना है तो मुझे सारे पेजेस वहाँ से आ, करीब एक हज़ार स्टेप्स मुझे जाना पड़ा और ये वेटिंग रूम है जहाँ पे मैं तब से वेट कर रहा था और वो सारे प्रिंट करा के मैंने सब सर को दे दिए। और आफ्टर लॉन्ग टाइम अब पता है क्या होता है उनको जमा करने के बाद भी मेरे से पता है क्या कहा क्या क्या कहा गया कि भाई आपको ना ये जो आपको माइग्रेशन मिलेगा वो तीन दिन बाद मिलेगा तो आप ना तीन दिन बाद आना। और मैंने रिक्वेस्ट करी सर से कि सर मुझे बहुत अर्जेंट है और वैसे मेरी नानी एक्सपायर हो गई हैं और ये मेरी कंडीशन है और ये सिचुएशन सब कुछ बताया मैंने। तो सर ने बोला कि भाई मैं आपके लिए सिर्फ एक फेवर कर सकता हूँ कि कल आप आ सकते हो, आप यहाँ पे ना होटल लेके एक दिन रह लो, आप सुबह आ जाओ और शाम को आपको मिल जाएगा माइग्रेशन जो है। तो भाई मैंने बोला सर मेरे को ना आज ही चाहिए, मैं शाम तक वेट कर लूँगा और आप कुछ पैसे वैसे भले ही एक्स्ट्रा लग जाए मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मतलब थोड़े बहुत एक्स्ट्रा मैं दे सकता हूँ क्योंकि भाई मेरा अगर मैं दोबारा आऊँगा तो उतना ही खर्चा हो जाएगा, इसीलिए मैंने सोचा कि भाई मैं थोड़े दे दूँ एक्स्ट्रा मनी जिससे भाई अर्जेंट अगर निकल आए तो। तो भाई मैंने सारे अपनी कोशिशें कर ली और ये मैंने खाना वाना खा लिया था। इसके बाद मैं भाई निकल पड़ा था अपने बस के लिए जो कि मुझे मेरठ से आगरा के लिए पकड़नी थी। और मुझे फाइनली मेरा शाम को ना मुझे अपना माइग्रेशन मिल गया और थैंक यू गॉड. एंड मैं बताना चाहूँगा जो सर थे ना वो आर्यन सर आई थिंक, तो वो काफ़ी कोऑपरेटिव थे और उन्होंने काफ़ी हेल्प करी मेरी। मैं इसमें मेंशन कर दे रहा हूँ सर का नाम भी, sir thank you so much sir. और मैं यहाँ पे वेट कर रहा था और हाँ बस ना बीच में ढाबे पे भी रुकी क्योंकि ना ये क्लिप्स जल्दी जल्दी मैंने कर दी हैं तो इसलिए जल्दी जल्दी आपको दिखाई जा रही हैं। इसके बाद भाई हम अलीगढ़ पहुँचे, अलीगढ़ से बस जा रही थी तो अलीगढ़ से निकले हम आगरा। आगरा में ना कुछ देर के बाद मैं मेरा फ़ोन हो गया था डेड, तो इसलिए मैं वीडियो नहीं बना सका। Thank you so much guys और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को।